तो क्या हाल है आपके इलाके का, यानी कि आपके इलाके के मौसम का? हम जहां से बात कर रहे हैं यानी कि नोएडा स्टूडियो से, यहां तो बारिश हो रही भाई साहब लगातार। दिल्ली एन सी आर में दो तीन दिन खूब बारिश हुई, धार न टूटने वाली बारिश हुई। पश्चिमी यूपी में भी हुई, मेरठ में हुई, आगरा में हुई, मथुरा में हुई, अच्छी बारिश हुई। क्या हाल है पूर्वांचल का, कैसे चल रहा है मौसम का हाल? मौसम विभाग क्या कह रहा है वो तो हम बताएंगे, लेकिन आप जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि भाई साहब आपके इलाके में बारिश कैसी हो रही है, कैसा माहौल चल रहा है। वैसे हम बात करें आज की यानी अठारह सितंबर की, तो भाई बारिश का अच्छा अनुमान मौसम विभाग ने जताया है। अभी तक पश्चिम में बारिश देखने को मिल रही थी, पूर्वांचल में सत्रह तारीख को कुछ इलाकों में बारिश हुई है, खासकर बनारस के कुछ इलाकों में, इलाहाबाद, प्रयागराज के इलाकों में बारिश का अच्छा माहौल देखने को मिला है। अब ऐसा ही मौसम आपको देखने को मिल सकता है अठारह तारीख को भी। मौसम विभाग के मुताबिक आप नक्शा देखिए, आपको आ, पीला कलर से जो इलाका नजर आ रहा है, जो बुंदेलखंड आलू बेल्ट से शुरू होकर पूर्वांचल के कुछ इलाकों तक जा रहा है, वो ये बता रहा है कि यहाँ अच्छी बारिश की संभावना है। इन इलाकों में येलो अलर्ट जारी किया है। तीस जिले हैं, पूरे तीस जिले जिनमें मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया। उन जिलों की जानकारी भी मैं आपको दे देता हूँ। ये जिले हैं अलीगढ़, मथुरा, एटा, बदायूं, आगरा, फिरोजाबाद, मैनपुरी, इटावा, औरैया, कानपुर देहात, कानपुर, कन्नौज, उन्नाव, जालौन, झांसी, महोबा, हमीरपुर, रायबरेली, प्रतापगढ़, कौशाम्बी, फतेहपुर, बांदा, चित्रकूट, प्रयागराज, सिद्धार्थनगर, वाराणसी, चंदौली, सोनभद्र और मिर्जापुर। तो ये वो इलाके हैं जहां पर अठारह तारीख को भी बारिश की अच्छी खासी संभावना बन रही है, यानी कि आपके इलाके में मौसम एक अच्छे पेस पर नजर आएगा। और आप सोच रहे होंगे कि अब जब बारिश आखिरी समय पे है और आ, सर्द की शुरुआत हो रही है, उस वक्त बारिश क्यों हो रही है? दरअसल ला नीना इफेक्ट का असर आपको दिख रहा होगा। दरअसल कुछ समय पहले ही मौसम विभाग ने बताया था कि इस इफेक्ट की वजह से बरसात जो है वो थोड़ा सा लंबा खींचेगा, ये जो मौसम है वो लंबा खींचेगा और इसी वजह से आपको अक्टूबर के अंत तक बारिश देखने को मिल सकती। ये बारिश किसानों के लिए कितनी अच्छी है ये डिपेंड करता है कि उन्होंने अगाड़ खेती की है या पिछाड़ खेती की है। अगर उन्होंने लेट खेती की है तो उसका तो फायदा होगा, लेकिन जिनकी फसल तैयार है उनको नुकसान भी हो सकता है। और साथ ही साथ ये भी समझिए कि अगर सर्दी आएगी यानी ठंड आएगी तो भी कड़ाकेदार आएगी, जमकर ठंड पड़ेगी इस प्रभाव की वजह से। तो अभी आप बरसात देख रहे हैं, अभी ठंड देखना बाकी है, लेकिन जो दिन दिन की बात है यानी कि आज का मौसम क्या है ये लगातार हम आपको बताते रहेंगे। फिलहाल देखते रहिए UP Tak। नमस्कार।